stock bees में आपका स्वागत है। L&T के क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आ चुके हैं, तो चलिए देखते हैं कैसे इसके क्वार्टर वन के रिजल्ट। बात करें इसके टोटल इनकम के तो निकल के आए यहाँ thirty six thousand five hundred forty seven crore, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था two thousand nine hundred eighty two crore. तो आप देख सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ट्वेंटी टू परसेंट की आपको जंप देखने को मिल रहा है इसका टोटल इनकम पे। बात करें पिछले क्वार्टर की, पिछले क्वार्टर में थे fifty three thousand three hundred sixty six crore, तो वहाँ से तो थर्टी टू परसेंट गिर चुका है। तो कह सकते हैं आपको कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर तो यहाँ पे टोटल इनकम में काफ़ी ज़्यादा आपको गिरावट देखने को मिल रही है। बात कर ले इसके खर्चों की, तो टोटल एक्सपेंसेस निकल के आए हैं यहाँ पे thirty three thousand six hundred fifteen crore, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थे twenty seven thousand seven hundred eight crore. Year on year basis पे ट्वेंटी वन परसेंट से बढ़ा है कॉस्ट इसका। इनकम बढ़ी थी ट्वेंटी टू परसेंट से, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि उस हिसाब से कॉस्ट नहीं बढ़ी है, वैसा प्रेशर नहीं पड़ा है। मगर बात करें पिछले क्वार्टर से, पिछले क्वार्टर में थे forty seven thousand eight hundred four crore, तो वहाँ से ज़रूर थर्टी परसेंट कॉस्ट घट के आई है और इनकम कितनी घटी थी थर्टी टू परसेंट से। तो आप देख सकते हो कि कॉस्ट उस हिसाब से नहीं घटा है क्वार्टर ऑन क्वार्टर जिस हिसाब से इनकम घट के आई है। तो बात कर ले इसकी ऑपरेशनल परफॉर्मेंस की, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट निकल के आया यहाँ पे two thousand nine hundred thirty one crore, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था two thousand two hundred seventy four crore. तो आप देख सकते हो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो ट्वेंटी नाइन परसेंट की आपको बढ़त देखने को मिल रही है। हालांकि पिछले क्वार्टर से बात करें, पिछले क्वार्टर में थे five thousand five hundred sixty one crore, तो वहाँ से तो देख सकते हो फोर्टी सेवन परसेंट घट चुका है। तो कह सकते हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पे आपको रिजल्ट काफ़ी कमज़ोर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे बात कर ले इसके नेट प्रॉफिट की, तो नेट प्रॉफिट यहाँ पे निकल के आई है two thousand two hundred ninety three crore, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में थी one thousand five hundred fifty six crore. तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे फोर्टी सेवन परसेंट का आपको प्रॉफिट में जंप देखने को मिल रहा है यहाँ पे। मगर बात करें वही पिछले क्वार्टर से, पिछले क्वार्टर में थे यहाँ पे फोर थाउजेंड सिक्स करोड़, तो वहाँ से तो आप देख सकते हो फोर्टी थ्री परसेंट की बड़ी गिरावट है यहाँ इसके नेट प्रॉफिट में। तो यहाँ पे तो आप देख सकते हो क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पे काफ़ी आपको नतीजे कमज़ोरी देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ईपीएस की बात करें तो ईपीएस निकल के आया ट्वेल्व पॉइंट वन वन, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में था एट पॉइंट थ्री सिक्स और पिछले क्वार्टर में था ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवन सेवन। तो जैसे तो जैसे इसके प्रॉफिट थे वैसे आपको ईपीएस भी देखने को मिल रहा है। रिजल्ट में अगर आपको और भी कुछ देखने का होगा तो रिजल्ट की पीडीएफ डाल दिए Telegram वाले चैनल पे, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, जहाँ पे मैं आपको इंटरडे एफएनओ इंडेक्स के कॉल्स वगैरह भी देते रहते हैं, तो वो भी जाके देख सकते हो। अच्छा लगेगा तो फॉलो कर लेना वहाँ पे। तो चलिए ठीक है, आपको वीडियो चल वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।